हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बनाना सीखेंगे simple conical projection with two standard parallels. Hindi में हम किसे कहते हैं? साधारण शंक्वाकार प्रक्षेप दो मानक अक्षांश के साथ। जो प्रश्न हमें दिया गया है वह है draw a simple conical projection with two standard parallels when the R F is one into two hundred million and the latitudinal interval is 15 degree and longitudinal interval is 30 degree and the standard parallels are 30 degree and 45 degree north. यानी कि हमें एक जो है शंक्वाकार प्रक्षेप जिसके दो मानक अक्षांश हो उसकी रचना करनी है और उस पर जो हमें प्रदर्शक भिन्न है वह दिया गया है एक अनुपात में 200 मिलियन का, और जो इंटरवल है अक्षांश और देशांतर रेखाओं का वह है क्रमशः 15 डिग्री और 30 डिग्री, और जो इसके ऊपर मानक अक्षांश माने गए हैं वह हैं 30 डिग्री और 45 डिग्री नॉर्थ। तो सबसे पहले हम इसके अंदर निकालते हैं ग्लोब का अर्धव्यास। तो ग्लोब का अर्धव्यास निकालने का जो हमारा फार्मूला है वह रहता है आर एफ यानी प्रदर्शक भिन्न गुना में actual radius of the earth, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास। तो ये है हमारा जो दिया गया आर एफ, वो है एक अनुपात में 200 मिलियन, यानी कि एक बटे में 200 मिलियन रहेगा ये, और गुना में रहेगा 640 मिलियन। तो जो 640 मिलियन है ये पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास मानते हैं हम लोग। तो इसकी अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो वह आएगी आपकी 3.2 सेंटीमीटर, यानी कि हमें एक ऐसे ग्लोब की रचना करनी है जिसका जो अर्धव्यास है वह होगा 3.2 सेंटीमीटर, और उसके ऊपर हम जो है दो मानक अक्षांश को मानते हुए एक साधारण शंक्वाकार प्रक्षेप की रचना करेंगे। जो हमारा दूसरा स्टेप रहता है वह है कि हमें 15 डिग्री की चाप जो है उसकी लंबाई कितनी होगी, क्योंकि हमें दो अंतराल दिए गए हैं 15 डिग्री और 30 डिग्री। तो पहले हम 15 डिग्री की चाप का अंतराल देखेंगे और फिर हम 30 डिग्री की चाप का अंतराल देखेंगे। तो पहले हम 15, तो सबसे पहले हम निकालेंगे 15 डिग्री की चाप की लंबाई। 15 डिग्री की जो चाप की लंबाई है उसके लिए जो फॉर्मूला रहता है वह है दो गुना में बाईस बटे सात यानी कि पाई गुना में पंद्रह बटे तीन सौ साठ। यहाँ पर हमने 15 इसलिए किया है क्योंकि हमारे पास जो अंतराल है वो 15 डिग्री के लिए निकालना है और कुल जो एरिया होता है एक सर्कल का वो होता है 360 डिग्री। तो हम 15 बटे में 360 गुना में 3.2 सेंटीमीटर यानी कि ग्लोब का अर्धव्यास। तो इस तरीके से आप कैलकुलेट करेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो आएगी जीरो दशमलव आठ तीन आठ सेंटीमीटर। इसके बाद हम 30 डिग्री के लिए भी सेम तरीका अपनाएंगे। इसमें केवल एक अंतर आएगा कि जहां आपने पहले 15 डिग्री लिखा था उसकी बजाय अब हम 30 डिग्री कर देंगे। बाकी सब चीज़ें जो हैं वो आपकी सेम रहेंगी। दो गुना में बाईस बटे सात गुना में तीस बटे में तीन सौ साठ गुना में तीन दशमलव दो, और इसका जो उत्तर आएगा वो आएगा one point six seven six centimetre. ये दोनों वैल्यूज हम आगे अभी यूज करने वाले हैं।
इसके बाद हम लोग जो है एक वृत्त का जो अर्धव्यास रहेगा वो रहेगा तीन दशमलव दो सेंटीमीटर, यानी कि ये एक प्रकार का हमारा ग्लोब है जिसकी हमने कल्पना की है। इस ग्लोब के फिर हम जो है पहले एक ईस्ट वेस्ट की लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि भूमध्य रेखा को शो करती है, और एक हम नॉर्थ से साउथ की तरफ लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि दोनों ध्रुवों को मिलाने का काम करती है, नॉर्थ और साउथ कहलाएगी। इसके बाद हम इसमें एक 45 डिग्री का कोण ड्रॉ करते हैं। ये 45 डिग्री का कोण जो है ये मानक अक्षांश को बताने के लिए हमने ड्रॉ किया है। और एक और मानक अक्षांश है 30 डिग्री का, तो हम यहाँ पर एक 30 डिग्री का कोण भी ड्रॉ कर रहे हैं और एक हमने 15 डिग्री का कोण भी यहाँ पर ड्रॉ किया है। 15 डिग्री का और 30 डिग्री का कोण जो है इनका दोनों का एक उद्देश्य है कि हमें 15 डिग्री और 30 डिग्री का अंतराल निकालना है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए, और दूसरा जो 30 डिग्री है वो हमारा एक मानक अक्षांश भी है, तो उस मानक अक्षांश के लिए भी हमें 30 डिग्री और जो 45 डिग्री का कोण है वो मानक अक्षांश के लिए हमने यहाँ पर ड्रॉ किया है। इसके बाद हमें एक चाप लगानी है, ये चाप यहाँ पे इसका केंद्र रखते हुए, ये जो चाप है इसमें के लिए कितनी प्रकार खोलनी है वो हमने अभी जो पीछे स्लाइड में कैलकुलेट किया था कि हमें जो है देशांतर रेखाओं का जो अंतराल होता है, यानी कि इस प्रश्न में जो है 30 डिग्री था, तो हमें देशांतर रेखाओं के अंतराल की जो चाप की लंबाई है, वो चाप की लंबाई जो हमने पिछली स्लाइड में निकाली थी और वो आई थी 1.676 सेंटीमीटर, तो हम ए-, एक दशमलव छः सात छः जितनी प्रकार खोलेंगे और इसको केंद्र मानते हुए इस बिंदु को, इस चाप को हम यहाँ पर लगाएंगे। ये चाप लगाने के बाद फिर जो है हम यहाँ पर दो टेंजेंट गिराते हैं दोनों मानक अक्षांश के ऊपर। पहले हमने 30 डिग्री के ऊपर एक ये, अ, टेंजेंट गिराया है, ये वाला, ये बिल्कुल इसके भूमध्य रेखा के पैरेलल होना चाहिए, ईस्ट वेस्ट लाइन के बिल्कुल पैरेलल होना चाहिए। और फिर हम एक इसको नाम दे रहे हैं हम एक्स वन, एक्स डैश और वाई डैश का, और एक टेंजेंट हम 45 डिग्री जो कि हमारा दूसरा मानक अक्षांश है उसके पास गिरा रहे हैं, ये भी इसके पैरेलल रहेगा बिल्कुल, और इसको जो हमने नाम दिया है वो दिया है एक्स और वाई। तो ये दो टेंजेंट जो है आपने, अ, मानक अक्षांश को दर्शाने के लिए ड्रॉ करने हैं। इसके बाद आप नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट ये चारों पांचों चीज़ें लिख देते हैं। अब हम शुरुआत करते हैं कि आगे प्रक्षेप कैसे बनाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले एक सिंपल लाइन ड्रॉ करेंगे इस प्रकार से। ये लाइन आप यहाँ पर भी ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा स्पेस की कमी की वजह से मैंने नीचे ड्रॉ की है यहाँ पर ये। तो आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे, इसकी कोई लंबाई अभी निर्धारित नहीं करते हम लोग, एक सिंपल लाइन थोड़ी सी लंबी ड्रॉ कर लेते हैं, बाद में जो बचेगा हिस्सा उसे हम इरेज कर देंगे। ये ड्रॉ करने के बाद फिर जो है हम यहाँ पर एक नीचे की तरफ यहाँ 90 डिग्री के ऊपर एक, अ, लंब गिराएंगे यहाँ पर, जो ज़्यादा दूर तक नहीं आपको बढ़ाना है, लेकिन यहाँ पर ये लगभग 3 सेंटीमीटर या 2.5 सेंटीमीटर के आसपास का एक, अ, जो है लंब आप गिरा दें।
इसके बाद जो है आपको यहाँ पर एक 15 डिग्री का अंतराल लेना है, जो हमारा अक्षांश रेखाओं का अंतराल है। तो 15 डिग्री का अंतराल जो है हमने पिछली स्लाइड में जो कैलकुलेट किया था वो आया था जीरो दशमलव आठ तीन आठ सेंटीमीटर। तो हम क्या करेंगे, जीरो दशमलव आठ तीन आठ सेंटीमीटर की प्रकार खोलेंगे और यहाँ पर जो है प्रकार को रखते हुए यहाँ पर एक निशान लगाएँगे। जहाँ पर वो निशान आएगा उस निशान से फिर हमें एक 90 डिग्री का कोण लंब के तौर पर यहाँ ड्रॉ करना है। ये दोनों लंब ड्रॉ करने के बाद फिर इनको हमें जो है एक दूसरे के साथ इस प्रकार से मिलाना है, लेकिन उससे पहले हमें इनकी लंबाई निर्धारित करनी है। वो लंबाई निर्धारित कैसे होगी? जो पहले नीचे वाला ये है, ये लंब है, ये हमने जो है 30 डिग्री को बताने के लिए लगाया है। तो हम क्या करेंगे, ये जो हमने लंब गिराया था इसको हम ये एक्स डैश वाई डैश जितना खोलते हुए प्रकार को इतना खोलते हुए हम यहाँ से इस बिंदु से प्रकार से एक निशान लगाएँगे और वहाँ तक मिलाएँगे जहाँ तक ये प्रकार इसको छुएगी, पेंसिल यहाँ छुएगी उतनी दूरी तक। फिर ये जो ऊपर वाला हमने लंब गिराया था ये 45 डिग्री के लिए था, तो हमने 45 डिग्री के लिए ये टेंजेंट गिराया हुआ है। इतनी प्रकार खोलेंगे हम लोग और इतनी प्रकार खोलते हुए यहाँ से यहाँ पर हम निशान लगाएँगे। तो इस लंब के ऊपर जो निशान आएगा वो और जो इस लंब के ऊपर निशान आया था वो, उन दोनों को आपस में मिलाते हुए हम ऊपर तक बढ़ा देंगे। कब तक? जब तक कि ये इस पैरेलल लाइन को छू नहीं जाता तब तक। फिर हम इसको नाम दे देते हैं, जैसे नीचे वाले को हमने दिया है एक्स डैश वाई डैश, जो कि हमने यहाँ से लिया था 30 डिग्री के लिए, और ऊपर वाले का हमने नाम दिया है एक्स और वाई, जो हमने 45 डिग्री के टेंजेंट के लिए यूज़ किया था। और ऊपर हम एक ए डैश नाम दे देते हैं ताकि जब हम चाप लगाएँगे तो ये बताने में आसानी हो जाए कि हमने ये चाप की लंबाई कितनी ली है। <clears throat> इसके पश्चात आप यहाँ पर एक लंबी लाइन ड्रॉ करेंगे। ये लाइन आपने ज़्यादा ऊंचाई से ड्रॉ नहीं करनी है, लगभग जहाँ पर आपका ये ईस्ट वेस्ट की लाइन है इससे थोड़ा सा ऊपर आप ले लें और एक सीधी लंबी लाइन ड्रॉ करें। लंबी लाइन ड्रॉ करते वक्त आपने ये ध्यान रखना है कि ये पैरेलल हो बिल्कुल इस शीट के। ये अगर टेढ़ी लग जाएगी तो आपकी पूरी प्रक्षेप भी टेढ़ी हो जाएगी। इसके बाद आपने क्या करना है, ए डैश वाई यहाँ से लेकर के यहाँ तक जितनी प्रकार खोलनी है और सी बिंदु पर रखते हुए आपने एक चाप ड्रॉ करनी है। कितनी खोली हमने प्रकार, ए डैश से लेकर के वाई तक की, और इस सी बिंदु पर प्रकार की नोक को रखते हुए पेंसिल से हमने ये एक जो है चाप ड्रॉ कर दी। चाप को थोड़ा सा हम बड़ा रखते हैं ताकि बाद में दोबारा हमें अगर छोटी रहेगी तो दोबारा ना ड्रॉ करना पड़े, क्योंकि कई बार वो पेंसिल फिर उसी स्थान पर नहीं ठीक पा, टिक पाती जहाँ पर हमने पहली बारी में लगाई होती है। हाँ, अगर लंबी चाप लग गई तो बाद में मिटाना फिर भी उसको आसान रहता है, तो इसलिए इस चाप को थोड़ा सा हम लंबा ही रखते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम इतनी प्रकार खोलते हुए एक्स और वाई जितनी प्रकार खोलते हुए छह निशान हम ईस्ट में लगाएँगे और छह निशान हम वेस्ट में लगाएँगे। तो ये जैसे हमारा पहला निशान आ गया, यहाँ से रखते हुए प्रकार को पहला निशान, फिर यहाँ पे प्रकार रखते हुए दूसरा निशान, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा। ये तीस तीस डिग्री के अंतराल को दर्शा रहे हैं। ये ईस्ट में लगाए हैं, ऐसे ही हम ये छह निशान फिर वेस्ट में भी लगा लेंगे। तो ये हमारी जो चाप है ये 45 डिग्री को बताती है। अब हम दूसरी चाप लगाएँगे जो कि 30 डिग्री की होगी। इसके लिए जो है हमें ए डैश से लेकर के वाई डैश जितनी अब लंबाई की प्रकार खोलनी है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की। ध्यान रखिए पहले हमने ए डैश से वाई तक खोली थी जो कि तीस डिग्री को बता रही थी, और अब जो है हम पैंतालीस डिग्री को बता रही थी, और अब जो है हम वो तीस डिग्री के लिए निशान लगा रहे हैं, तो वो हमारी प्रकार जो है ए डैश से लेकर के वाई डैश जितनी खुलेगी। और सी से ही हमने प्रकार की नोक रखनी है और दूसरी चाप हमने ये ड्रॉ कर देनी है। ये चाप जो है अब तीस डिग्री को बताती है। अब इसके ऊपर भी हमें छह निशान लगाने हैं, लेकिन वो निशान जो है वो होंगे एक्स डैश वाई डैश जितनी प्रकार खोलेंगे, और इस चाप के ऊपर वो छह निशान इस तरफ को और छह निशान वेस्ट की तरफ हम लगाएँगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह, इसी प्रकार से हम वेस्ट में भी छह निशान लगा देंगे। ये निशान लगाने के बाद अब आपको बाकी की चाप लगानी है, और जो बाकी की अक्षांश रेखाएँ हैं वो 15-15 डिग्री के अंतराल पे चूंकि खींची जानी है, और हमने 15 डिग्री का अंतराल जो है वो पहले कैलकुलेट कर रखा है जो कि आया था जीरो दशमलव आठ तीन आठ सेंटीमीटर। तो हम जीरो दशमलव आठ तीन आठ सेंटीमीटर जितनी प्रकार खोलेंगे और यहाँ से इस जगह से आप जो है निशान लगाएँगे। ये जो लाइन है आपकी ये 45 डिग्री की है, तो इससे पहला जो अगला निशान लगेगा वो होगा 60 डिग्री का, और इससे ऊपर लेंगे वो 75 डिग्री का, और उससे ऊपर लेंगे तो वो 90 डिग्री का निशान हो जाएगा। इसी तरीके से नीचे की तरफ भी हम लगाएँगे। इसमें ये आपकी 30 डिग्री की चाप है, इसके नीचे की तरफ आप लगाएँगे तो वो हो जाएगी आपकी ये वाली पंद्रह डिग्री की, और ये हो जाएगी ज़ीरो डिग्री की। अब आपको सी पर प्रकार को रखते हुए इतनी और इतनी बार बार इतनी पर हर बार जितनी प्रकार खोलनी है निशानों जितनी, और चाप लगा देनी है। जैसे कि ये अब हमने जो निशान लगाया है ये सी से और इस बिंदु पर रख करके लगाया, तो ये हमारी पंद्रह डिग्री की चाप हो गई। इसी तरीके से ये हमारी अब भूमध्य रेखा की चाप हो गई है। इससे ऊपर जो है ये हम लगाएँगे अब यहाँ पर साठ डिग्री की चाप, ये हो गई आपकी पचहत्तर डिग्री की चाप, और ये हो गई आपकी नब्बे डिग्री की चाप। ये सभी सकेंद्रीय हैं। सकेंद्रीय का मतलब हमने सी से रख करके ड्रॉ किए हैं सभी के सभी। अब आप क्या करेंगे कि सी से और ये जो दो बिंदु हैं, एक आपका 45 डिग्री पर और एक आपका 30 डिग्री पर जो निशान दिखाई दे रहे हैं, इसको, इस निशान को और सी को एक फुटे की मदद से एक लाइन में कर लेंगे, और एक लाइन में करने के बाद इसको एक लाइन से मिलाएँगे, लेकिन वो लाइन आपकी 90 डिग्री यानी कि इस चाप से ऊपर की तरफ नहीं जाएगी। हालाँकि हम फुटा सी तक मिलाएँगे, लेकिन लाइन को हम सी तक नहीं लेके जाते, लाइन को हम यहाँ 90 डिग्री तक खत्म कर देंगे। ये देखिए, ये पहली लाइन है, हमने मिलाया था यहाँ सी से, लेकिन लाइन को हमने सिर्फ यहाँ तक एक्सटेंड किया है।
फिर इसके बाद जो है ये आपकी दूसरी लाइन है, ये पहले वाली जो लाइन थी ये 30 डिग्री, अ, ईस्ट को बताती है, ये 60 डिग्री ईस्ट को बताती है। फिर आप कर सकते हैं ये 75 डिग्री, फिर जो है यहाँ पर ये, अ, सॉरी 90 डिग्री, फिर 120 डिग्री, फिर 150 डिग्री और फिर 180 डिग्री पर। ऐसे ही जो है आप ये लाइनें ईस्ट की तरफ आप ड्रॉ कर लें, ये 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, 120 डिग्री, 150 डिग्री और 180 डिग्री। तो ऐसे अब आपकी देखिए कि सभी अक्षांश और सभी देशांतर रेखाएँ जो है वो ड्रॉ आपकी हो गई हैं। अब इसके बाद आप जो है इस पे इनके क्रम लिखते हैं, 0, 15 डिग्री, 30 डिग्री, 45, 60, 75 और 90 डिग्री। ये तो हो गई आपकी अक्षांश रेखाएँ। और देशांतर रेखाओं में है 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, 120 डिग्री, 150 डिग्री और 180 डिग्री ईस्ट। वैसे ही वेस्ट में हम लगा लेंगे 30, 60, 90, 120, 150 और 180 डिग्री वेस्ट। तो ये आपकी प्रक्षेप तैयार हो गई। ये दो हमने जो है थोड़ा डार्क की हैं, एक 30 डिग्री वाली और एक 45 डिग्री वाली। ये डार्क हमने इसलिए की थी क्योंकि ये हमारे Standard Parallel हैं, यानी कि वे मानक अक्षांश हैं जो ग्लोब को छूते हैं। यहाँ पर हम लिख भी देते हैं Standard Parallel के लिए एस पी और एस पी, Standard Parallel और Standard Parallel. इसके बाद जो है ये नॉर्थ हो जाएगा आपका, और ऊपर हम हेडिंग लिख देंगे simple conical projection with two standard parallels, और नीचे हम लिख देंगे आर एफ, और फिर इंटरवल है लैटिट्यूडनल का 15 डिग्री और लॉन्गिट्यूडनल का 30 डिग्री, और Standard Parallels की वैल्यू भी लिख देते हैं 30 डिग्री एंड 45 डिग्री नॉर्थ। तो इस प्रकार से आपकी ये जो है simple conical projection with two standard parallels तैयार हो गई है। अगर कुछ विद्यार्थियों ने वो हमारी इससे पहले वाली वीडियो जो थी जिसमें हमने simple conical projection with one standard parallel बताई थी, अगर वह नहीं देखी है तो उसके लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो उसे वहाँ से देख करके आप वन Standard Parallel की प्रोजेक्शन को बनाना भी सीख सकते हैं। Thank you for watching this video, like and subscribe.